हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे Board exam में पूछी जाने वाली कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शन। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, क्वेश्चन है write two methods of preparation of nitrobenzene. और ये क्वेश्चन हमारे Board exam में 2015 और 18 में पूछा गया, तो इस बार भी इसकी संभावनाएँ ज़्यादा हैं तो हो सकता है मे भी ये क्वेश्चन पूछा जाए, ठीक है। तो क्या करना है, हमें दो ऐसे दो मेथड लिखने हैं जिससे हम क्या कर सकते हैं कि नाइट्रोबेंजीन बना सकते हैं, ठीक है। तो पहला मेथड देख लेते हैं। पहला मेथड है फ्रॉम बेंजीन, यानी बेंजीन से हम नाइट्रोबेंजीन कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पर बेंजीन की नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन कराएंगे, presence of concentrated H two S O four, और जो टेम्परेचर होगा वो 50 टू 60 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, ठीक है। तो जब ये इस टेम्परेचर पर और कंसनट्रेटेड H two S O four की प्रेजेंस में क्या करेगा कि बेंजीन नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन करेगा और बनाएगा क्या, यहाँ पर बनेगा नाइट्रोबेंजीन और वाटर बनेगा। तो पहला मेथड हो जाएगा बेंजीन से नाइट्रोबेंजीन बन गया, ठीक है। दूसरा मेथड आता है फ्रॉम बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, यानी बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड से नाइट्रोबेंजीन बनाएंगे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाता है C six H five N two C L two, यानी ये हमारा फार्मूला हो जाता है बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड हो जाता है, और ये benzene diazonium chloride nitric acid के साथ रिएक्शन करता है सी यू टू ओ की प्रेजेंस में। इसको जब हम गर्म करेंगे तो क्या बनेगा, ये बनेगा C six H five N O two, यानी नाइट्रोबेंजीन बनेगा। नाइट्रोबेंजीन के साथ साथ में हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनेगा और नाइट्रोजन गैस बनेगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू आ जाता है हमारा, क्या है question number, reduction of nitrobenzene, यानी अगर हम नाइट्रोबेंजीन का रिडक्शन कराते हैं तो क्या बनता है। तो देखते हैं ये नाइट्रोबेंजीन है और इसका हम रिडक्शन कराएंगे तो बना क्या हमारा product C six H five N O. फिर आगे देख लेते हैं, जब रिडक्शन कराएंगे पूरी प्रोसेस में तो हमारा प्रोडक्ट बनेगा फेनिल हाइड्रोक्सिल एमीन, यानी प्रोडक्ट क्या बनेगा, फेनिल हाइड्रोक्सिल एमीन। तो ये दो एग्जाम, दो क्वेश्चन हो गए जो हमारे Board exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से हम आगे क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं, क्या है, write the chemical equation for the formation of N N diethyl ethanamine from chlorobenzene. तो ये भी क्वेश्चन हमारे Board exam में 2019 में पूछा गया। इसमें क्या करना है, इसमें क्या करना है कि di N N di ethyl ethanamine से क्लोरोएथेन बनाना है, यानी ये हमें बनाना है प्रोडक्ट, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं। सबसे पहले रिएक्शन क्या होगी, सबसे पहले क्या होगा, क्लोरो एथेन होगा, क्लोरोएथेन होगा। अब यहाँ पर क्या कर लेंगे, सॉरी यहाँ पर क्लोरोएथेन होगा, क्लोरोएथेन होगा और ये एन एच थ्री के साथ रिएक्शन करेगा, यानी अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, एथिल एमीन बनेगा। अब एथिल एमीन फिर से क्या करेगा, C two H five C L के साथ रिएक्शन करेगा तो ये प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो ये प्रोडक्ट बनेगा एन एथिल एमीन बनेगा। फिर एन एथिल एमीन क्या करेगा कि इस C two H five C L के साथ रिएक्शन करेगा और हमारा जो मेन प्रोडक्ट हमें बनाना था क्या था, वो मेन प्रोडक्ट था हमारा एन एन डाई एथिल एथी, एथेनामीन। तो ये बन जाएगा एन एन डाई एथिल एथिनामीन, ये जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट था। आगे चलते हैं, अगर एनिलीन क्या करता है, रिएक्शन करता है एसिटिल क्लोराइड के साथ, तो हमारा ये एनिलीन का फॉर्मूला हो गया। अब एनिलीन किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, तो एसिटिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन कर रहा है। तो जब ये रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, तो देख लीजिएगा यहाँ पर प्रोडक्ट बनना है N phenyl acetamide, N phenyl, N phenyl acetamide बनेगा और हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनेगा। ये भी हमारे Board exam में पूछे हुए क्वेश्चन है। अब इसी तरीके से देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स। आइए देखते हैं, हम देखते हैं question number five. Question number five भी हमारे Board exam में पूछा गया इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, और क्वेश्चन नंबर सिक्स भी हमारा क्या है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। तो सबसे पहला हम क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। इस रिएक्शन का नाम है कार्बिल एमीन रिएक्शन, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि Board exam में बहुत ही बार पूछी गई है। तो कार्बिल एमीन रिएक्शन क्या होती है, कार्बिल एमीन रिएक्शन में क्या होगा कि मेथीनामाइन, मेथीनामाइन क्या करेगा, सी एच सी एल थ्री और के ओ एच के साथ रिएक्शन करेगा और रिएक्शन करने के बाद में क्या बनाएगा, ये बनाएगा मेथिल आइसोसाइनाइड बनाएगा। क्या बनाएगा, मेथिल आइसोसाइनाइड बनाएगा प्लस के सी एल बनेगा और थ्री एच टू ओ बनेगा। ठीक है, पहली रिएक्शन हो गई। दूसरी रिएक्शन देख लेते हैं, हाफमैन्स ब्रोमाइड रिएक्शन। ये भी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है हमारे एग्जाम के लिए, Board exam के लिए। हाफमैन्स ब्रोमाइड रिएक्शन, इसमें क्या है, एथीनामाइड क्या करेगा कि ब्रोमीन और एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करेगा। किसके साथ रिएक्शन करेगा, फिर से समझ लेंगे। तो यहाँ पर क्या है, एथीनामाइड, ये क्या है हमारा एथीनामाइड है, और एथीनामाइड किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, ब्रोमीन के साथ, प्लस किसके साथ कर रहा है, एथीनामाइड रिएक्शन कर रहा है एन ए ओ एच यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ। और जब रिएक्शन करेगा तो क्या बना रहा है, यहाँ पर एक प्रोडक्ट बनना है जिसका नाम है मेथीनामाइड। ठीक है, मेथीनामाइड बना, प्लस क्या बनना है, प्लस बनना है N A two C O three यानी सोडियम बाइकार्बोनेट बनना है, एन ए बी आर बनना है और वाटर बनना है। ठीक है, आगे देख लेते हैं क्या बनेगा। आगे देख लीजिएगा, इसी का दूसरा एग्जाम्पल हो जाता है कि अगर बेंजीनामाइड रिएक्शन करेगा बेंजीनामाइड रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, ब्रोमीन बनेगा, सॉरी बेंजीनामाइड ब्रोमीन और NaOH के साथ रिएक्शन करेगा तो ये बनाएगा एनिलीन बनाएगा। पहला प्रोडक्ट एनिलीन बन गया। दूसरा प्रोडक्ट क्या बनना है, N A two C O three बनना है, टू एन ए बी आर यानी सोडियम ब्रोमाइड बनना है, और क्या बनना है यहाँ पर टू एच टू ओ बनना है। तो ये हमारी सारी रिएक्शन क्या है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और ये कई बार Board exam में पूछी गई, तो इस बार भी चांसेस हैं कि ये रिएक्शन पूछी जाएगी। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन नंबर दिया गया है कपलिंग रिएक्शन, ठीक है। ये रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब very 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 important बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि इस बार एग्जाम में इसके पूछने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो हम कपलिंग रिएक्शन में देख लेते हैं। कपलिंग रिएक्शन में क्या होता है कि बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड, ये जो हमारा दिया गया है, इसको बोलते हैं बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड। ये क्या है, बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड। और बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड क्या करता है कि फिनॉल के साथ रिएक्शन करेगा। ये फिनॉल के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनता है हमारा, प्रोडक्ट बनना है कि para hydroxy azo benzene, para hydroxy azo benzene बनेगा जो ऑरेंज डाई होगा, ठीक है, जो ऑरेंज डाई होगा। यानी ये कपलिंग, कपलिंग रिएक्शन का हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल हो जाता है, ठीक है। फिर से समझ देते हैं कपलिंग रिएक्शन को। कपलिंग रिएक्शन क्या होती है कि बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, तो रिएक्शन कर रहा है ये फिनॉल के साथ। और जब फिनॉल के साथ रिएक्शन करेगा तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो ये हमारा प्रोडक्ट है पी हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन जो ऑरेंज डाई होगा, ठीक है। ये हमारा प्रोडक्ट बनना था, ठीक। तो ये है हमारी कपलिंग रिएक्शन जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Board exam के लिए। इस बार तो 90% चांसेस हैं कि Board exam में ये रिएक्शन पूछी जाएगी, 90%। उसी का सेकेंड पार्ट देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पर क्या होगा, बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड, ये क्या है, बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड। और ये इस बार रिएक्शन किसके साथ में कर रहा है, तो ये रिएक्शन कर रहा है एनिलीन के साथ में। ये रिएक्शन किसके साथ में कर रहा है, एनिलीन के साथ, यानी बेंजीन डाई एजोनियम एनिलीन के साथ रिएक्शन करेगा। और प्रोडक्ट क्या बनना है, ये हमारा यहाँ पर प्रोडक्ट बनना है, यानी पैरा पी एमिनो एजोबेंजीन, जो क्या होगा, येलो डाई कलर का होगा, ठीक है। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो Board exam में बहुत ही ज़्यादा पूछी जाती है, कपलिंग रिएक्शन। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट।
क्वेश्चन नंबर एट है कैनिजारो रिएक्शन। कैनिजारो रिएक्शन भी हमारे Board exam के लिए इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं कब कब इसको पूछा गया है, ठीक है। तो कैनिजारो रिएक्शन में क्या होता है कि फॉर्मेल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल ले लेते हैं, ठीक है। कितने मॉलिक्यूल? दो मॉलिक्यूल। फॉर्मेल्डिहाइड का एक मॉलिक्यूल ये और दूसरा मॉलिक्यूल ये हो जाएगा, ठीक है। फॉर्मेल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल ले लेंगे और NaOH की प्रेजेंस में जब ये रिएक्शन करेंगे तो क्या बनता है, एक तो बन जाता है मेथिल एल्कोहल और दूसरा बन जाता है हमारा सोडियम फॉर्मेट बन जाता है। आगे देख लेते हैं बी, यहाँ बेंजल्डिहाइड हो जाएगा, ठीक है। और ये जब रिएक्शन करेगा तो बेंजिल एल्कोहल बनेगा पहला, दूसरा सोडियम बेंजोएट बन जाएगा। और ये रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Board exam में इस बार पूछी जाएगी आपके, तो इस रिएक्शन को अच्छे से आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन। नाइन नंबर में क्या है, विलियमसन सिंथेसिस। विलियमसन सिंथेसिस हमारी क्या है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, Board exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। इसको देख लेते हैं क्या होता है कि सबसे पहले इसमें देख लेते हैं फर्स्ट रिएक्शन को। यहाँ पर क्या है कि ब्रोमो मेथेन, ये क्या है हमारा ब्रोमोमेथेन, और ये ब्रोमोमेथेन क्या होगा कि सोडियम एथॉक्साइड के साथ रिएक्शन करेगा। ब्रोमोमेथेन सोडियम एथॉक्साइड के साथ रिएक्शन करेगा और करने के बाद में क्या बनाएगा, मेथॉक्सी एथेन बनाएगा, ठीक है। क्या बनेगा, ये प्रोडक्ट जो बनेगा ये मेथॉक्सी एथेन बनेगा प्लस NaBr बनेगा, ठीक है। फर्स्ट रिएक्शन होगी हमारी। उसी तरीके से सेम एग्जांपल देख लेते हैं सेकंड रिएक्शन में। सेकंड रिएक्शन में क्या दिया गया है कि यहाँ पर ब्रोमो, ब्रोमो एथेन है, ब्रोमो एथेन, और ब्रोमो एथेन किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, तो ब्रोमो एथेन रिएक्शन कर रहा है सोडियम एथॉक्साइड के साथ। तो यहाँ पर क्या बनेगा, एथॉक्सी एथेन, एथॉक्सी एथेन यहाँ पर बनेगा। यहाँ पर देख लेते हैं अगला एग्जाम्पल तीसरा, यहाँ पर क्या है, क्लोरोएथेन, ठीक है। यहाँ पर क्या है, क्लोरोएथेन है, और क्लोरोएथेन किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, ये सोडियम फिनॉक्साइड के साथ, ठीक है। तो ये रिएक्शन करेगा, एथॉक्सी बेंजीन बनाएगा जाकर के, यहाँ पर एथॉक्सी बेंजीन बनेगा, NaCl बनेगा। अगला देख लेते हैं हम लोग Etard's reaction, very very important इसको बोलेंगे Board exam के लिए। तो इटार्ट रिएक्शन में क्या होता है कि toluene C R O two, C L two और सी सी एल फोर की प्रेजेंस में रिएक्शन करेगी और रिएक्शन करने के बाद में एक प्रोडक्ट बनाएगी। क्या बनेगा, ये प्रोडक्ट बनेगा, इसको बोलते हैं क्रोमियम कॉम्प्लेक्स। क्रोमियम कॉम्प्लेक्स बनेगा, फिर एच टू ओ के साथ रिएक्शन करेगा तो ये बेंजल्डिहाइड बनेगा। तो ये हो गई हमारी इटार्ट रिएक्शन। तो ये सारी रिएक्शन हमारे Board exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।